स्टूडेंट्स सीखेंगे आज हम ज्वार भाटा। चलो, कल मैंने दिया था तुम लोग को ज्वार भाटा। ऋषभ चलो इधर आओ, चलो तुम बताओ, चलो बताओ कि ज्वार भाटा होता क्या है, बताओ
जी सर कहिए। सर ज्वार भाटा हुआ होता है, इसे ही कहते हैं ज्वार भाटा।
ये क्या है, इसे ही कहते हैं ज्वार भाटा।
अरे सर इसे ही कहते हैं ज्वार भाटा। Rajiv फनी क्लासेस के टीचर से सीखिए ना, वो आपको सब समझा देंगे।
तो आप भी आ जाइए दोस्तों सीखने, Rajiv फनी क्लासेस के टीचर से सीखेंगे ज्वार भाटा होता क्या है, कैसे बनाया जाता है।
आप भी आ जाइए।
ठीक है, चलिए सीखते हैं।
जी हाँ मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, ज्वार भाटा इसे ही कहते हैं। लेकिन ये टीचर पूछे ज्वार भाटा है क्या, तो आप बताओगे ये। लेकिन ये पूछ दे कि ज्वार भाटा होता कैसे है, ज्वार भाटा होता कैसे, किसके कारण होता है, कब होता है, कहाँ होता है, ये अगर पूछ दे तो मेरे जैसा ही मुंह लटक जाएगा। ठीक है, तो चलिए सीखते हैं ज्वार भाटा। तो अगर आपको यह सीखना है, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पर नए तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ज्वार भाटा। ज्वार भाटा तो आज सीखेंगे ज्वार भाटा होता कैसे है, ज्वार भाटा लगता कैसे है, ये सीखेंगे। और भी इसमें सीखेंगे जो बात, ज्वार को क्या कहते हैं, टाइ, ये ज्वार को क्या कहते हैं, भाटा को क्या कहते हैं, ये सब हम सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ज्वार भाटा की क्लास। देखिए ज्वार भाटा, तो यहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं, यहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं, तो खास करके एन टी पी सी बी पी एस सी में बनते हैं क्वेश्चन। तो देखिए बताऊंगा आपको ज्वार भाटा होता क्या है। देखिए ज्वार भाटा यानी Tides होता है, ज्वार भाटा होता ही है Tides. तो चलिए देखते हैं ज्वार भाटा होता क्या है। चलिए लिख दिया हूं यहाँ पर और डिफाइन से अच्छे से बताऊंगा। देखिए क्या है ज्वार भाटा यानी Tides. चंद्रमा एवं सूर्य की आकर्षण शक्तियों के सागरीय, देखिए ज्वार भाटा Tides, ज्वार भाटा होता है Tides. चंद्रमा एवं सूर्य की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने को, यानी चंद्रमा है और देखिए सूर्य है और चंद्रमा है, उसके आकर्षण शक्तियों के कारण, जो उन, उनका आकर्षण शक्ति है उसके कारण सागरीय जल यानी सागर का जल, सागर का जल में क्या होता है, ऊपर उठने के कारण, सागरीय जल को ऊपर उठने के कारण क्या कहते हैं उसे, ऊपर उठने तथा गिरने के गिरने को ज्वार भाटा कहते हैं। यानी जो एक जैसे देखिए एक यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, पहले ये देखिए समझा देता हूँ पहले। जैसे सूर्य है, इधर एक सूर्य है, ठीक है, और यहाँ पर चंद्रमा है, और इन दोनों के आकर्षण शक्तियों के कारण जो सागरीय जल में क्या होता है, उठने, सागरीय जल को उठने तथा गिरने को ज्वार भाटा कहते हैं। यानी सागरीय जल ऐसे देखिए, सागरीय जल आपका उड़ जाता है, ये सागरीय जल उठा, उसके बाद क्या किया, सागरीय जल उठा, तो इसे ही कहते हैं क्या कहते हैं, इसे ही ज्वार कहते हैं। ये देखिए, ये आपका सागरीय जल, यानी सागरीय जल था यहाँ, सागरीय जल तो एकदम स्थिर, और सूर्य और चंद्रमा का जो आकर्षण शक्ति था उसके कारण सूर्य क्या हुआ, ये उसके कारण सागरीय जल सागरीय जल के ऊपर उठने के उठ उठने को ज्वार कहते हैं, ज्वार, और नीचे गिरने को भाटा कहते हैं। यानी दोनों के आकर्षण शक्ति, सूर्य और चंद्रमा का आकर्षण शक्ति के कारण सागरीय जल में सागरीय जल का ऊपर उठना, सागरीय जल में ऐसा होता है जो ऊपर उठ जाता है तो उसे ही कहते हैं, क्या कहते हैं, उसे ही ज्वार कहते हैं, ज्वार। ठीक है, समझ में आ गया। और क्या है, यानी ये देखने के लिए दर्शक भी आते हैं, बहुत सारे दर्शक भी आते हैं देखने के लिए, इस इसको ज्वार भाटा को देखने आते हैं। ठीक है, और क्या है, तथा तथा इसमें जो ये गिरता है तो इसे ही कहते हैं भाटा, यानी ऊपर उठता है सागरीय जल तो ये होता है हमारा ज्वार, और ये हमारा नीचे जब बैठता है तो यही कहलाता है हमारा भाटा। ये हो गया, ये समझ में आ गया। यानी सागरीय जल में दोनों के सूर्य और चंद्रमा के शक्तियों के कारण जो ऊपर सागरीय जल में ऊपर सागर का जो जल होता है उसके ऊपर उठने को ज्वार और नीचे बैठने को भाटा कहते हैं। आपको समझ में आ गया तो टीचर कहे ज्वार भाटा होता क्या तो बता दीजिएगा, इसे ही कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, और इसमें और जो मुख्य बात है वो बताता हूँ कि ये जब शक्तियों के कारण दोनों के, तो इसमें हम बताएंगे सागरीय जल जब ऊपर उठता है तो क्या कहते हैं उससे, जब सागरीय जल को ऊपर उठता है उसका तो वह कहलाता है आपका ज्वार, और जब वो नीचे बैठता है तो भाटा कहलाता है। लेकिन अगर अब टीचर कहे ज्वार यानी होता क्या है, ज्वार का इंग्लिश बताओ, ज्वार यानी आप कहिएगा ज्वार यानी होता है टाइड, टाइड्स, ज्वार यानी टाइड्स, और भाटा यानी होता है ई बी बी, ज्वार यानी टाइड्स और भाटा यानी ई बी बी। ठीक है, तो ये याद रख लीजिए, दोनों को यही कहते हैं, ये ज्वार यानी टाइड्स और ई बी बी यानी भाटा। चलिए, तो ये भी मैंने बता दिया। चलिए बहुत अच्छी बात है, आप समझ गए होंगे। अब टीचर कहेगा तो आपको दिक्कत नहीं होगी, नहीं होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है देख लीजिए। ये कहते हैं उसके बाद चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा में दोगुना होता है, क्योंकि देखिए चंद्रमा जो है उसका ज्वार, चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा में दुगना होता है, क्योंकि यह सूर्य की तुलना में पृथ्वी से पृथ्वी के अधिक निकट होता है। ठीक है, पृथ्वी के अधिक निकट होता है सूर्य, यानी सूर्य जानते ही सॉरी मून जानते हैं कि इस पृथ्वी का एक पार्थिव एक उपग्रह है, ठीक है, पृथ्वी का एक उपग्रह वही है। तो मेरी वीडियो है solar system, तो देख लीजिए आपको पूरा समझ में आएगा कितना ग्रह है, कितने उपग्रह हैं, सब आपको वह वीडियो में मिल जाएगा। तो वह वीडियो देख सकते हैं, इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में वह वीडियो मिल जाएगा आपको, देख लीजिए जाके, ठीक है। चलिए, तो ये भी मैंने बता दिया, यानी चंद्रमा ज्वार उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा दुगना होता है, क्योंकि यह सूर्य की तुलना से पृथ्वी के अधिक निकट होता है। अमावस्या और पूर्णिमा के दिन च, च, क्या है, चंद्रमा सूर्य एवं पृथ्वी एक सीधी में होते हैं। यानी देखिए इसमें मुख्य रूप से आपको बात याद रखना है, मुख्य रूप से एक आ जाता है हमारा सूर्य, चलिए, और ये आपका यहाँ से एक सूर्य हो गया और इधर सूर्य, और यहाँ पर आ जाता है सूर्य, और ये बीच में आ गया हमारा चंद्रमा, ठीक है, और यहाँ पर ये पृथ्वी। चलिए, तो हमने बना दिया, यानी ये तीनों एक ही रेखा में है, यानी सूर्य का प्रकाश इस पर पड़ा तो यहाँ से, चलिए मैं बताता हूँ, यानी मेरी वीडियो देख लीजिए किसका, सूर्य ग्रहण, सोलर इक्लिप्स और लूनर इक्लिप्स, तो उसका भी वीडियो इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यानी सूर्य का प्रकाश पड़ा यहाँ पर, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर हमेशा ही पड़ता है, देखते हैं ना धूप, धूप जो वही सूर्य का प्रकाश ही पड़ता है पृथ्वी पर। तो क्या होता है कभी कभार ये ऐसा स्थिति क्या होता है, ये एक जैसे देखिए यहाँ पर ये solar system है, solar system हो गया, सौरमंडल है, और उसमें यहाँ पर रिंग में यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर सूर्य, यहाँ पर सूर्य और यहाँ पर मान लीजिए पृथ्वी, ठीक है। तो पृथ्वी यहाँ पर है और इसी के इधर बगल, इसी के बगल में ही, दूर में ही, इसी के नजदीक ही, निकट ही यहाँ पर लिख दिया था निकट, पृथ्वी के निकट, अधिक निकट है सूर्य, सॉरी अधिक निकट है आपका ये चंद्रमा, अधिक निकट है पृथ्वी के अधिक निकट चंद्रमा, इसीलिए इसको उपग्रह माना गया है, पृथ्वी का एक ही उपग्रह पृथ्वी का, तो यानी अधिक निकट होने के कारण तो यह चंद्रमा सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है। तो एक एक बार ऐसा होता है घूमते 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 पृथ्वी सूर्य और पृथ्वी सूर्य और पृथ्वी ये आपका सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है चंद्रमा। तो सूर्य का ये सन हो गया, ये मून हो गया, तो यानी इसमें और ये आपका अर्थ हो गया। इसलिए बता रहा हूँ कि यही दो इसका मेन है जो इससे ज्वार भाटा लगते हैं। तो इसमें क्या होता है, सूर्य का प्रकाश क्या होता है, जब घूमते घूमते आ जाता है सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा, तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर नहीं पड़ता, पड़ जाता है ये आपका मून पर, और मून का जो छाया पड़ता है तो वह आपका यहाँ पर पृथ्वी पर नहीं पड़ता, तो दिखाई नहीं देता है सूर्य। तो हमें हमें दिखाई नहीं देता है सूर्य, क्या है सूर्य हमें दिखाई नहीं देता। यानी जब ये दिन कब होता है, यह दिन आपका अमावस्या के, देख लीजिए मैं यहाँ पर लिख दिया था, कहाँ गया, हाँ देखिए मैंने यहाँ पर अमावस्या लिख दिया था, अमावस्या, ठीक है, ये लिखिए अमावस्या, मैंने लिख देता हूँ अमावस्या। तो यह स्थिति अमावस्या के दिन होता है। सोलर, ये आपका लगता है सोलर इक्लिप्स, ठीक है, सूर्य ग्रहण। तो यानी सूर्य का प्रकाश मून पर पड़ने लगता है, पृथ्वी पर नहीं पड़ता है, ठीक है, पृथ्वी पर नहीं पड़ता। इसीलिए सूर्य यहाँ पृथ्वी से जब हम देखते हैं सूर्य को तो दिखाई नहीं देता, उसका कुछ ही कुछ ही हिस्सा दिखाई देता है, कुछ ही हिस्सा दिखाई देता है, कभी कभार तो पूरा ही हिस्सा नहीं दिखाई देता है, ठीक है। तो इसे ही हम कहते हैं सूर्य ग्रहण, सूर्य ग्रहण, ठीक है, सूर्य ग्रहण। चलिए तो ये भी मैंने आपको बता दिया, सूर्य ग्रहण इसे कहा जाता है। तो इसी के कारण आपका लगता है ये यहीं पर ज्वार भाटा लगाया जाता है। तो यानी यहाँ पर लिखा था चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा दुगना होता है, क्योंकि यह सूर्य की तुलना में पृथ्वी से अधिक निकट होता है आपका मून, ठीक है। तो मैं आगे बताऊंगा और इसमें मुख्य रूप से ऐसा कब होता है, देखिए अमावस्या और पूर्णिमा के दिन होता है। यानी पूर्णिमा, पूर्णिमा आपको समझना होगा पूर्णिमा क्या है, यानी ये आपका हो जाता है सन, ठीक है, ये आपका सन, और यहाँ पर यहाँ पर आपका आ जाता है बीच में पृथ्वी, ये आपका पृथ्वी आ गया, ठीक है, पृथ्वी, ये सन और ये पृथ्वी। चलिए और यहाँ पर आ जाए आ गया मून, तो हमारा ये अर्थ आ गया, अर्थ, और ये हमारा मून आ गया। चलिए यानी देखिए ये ये जो ज्वार भाटा हम होता है कब, अमावस्या और पूर्णिमा के दिन ऐसा स्थिति होता है। यानी पूर्णिमा पूर्णिमा होता है कब, ये मैं आपको बताता हूँ। तो अगर देखिए जैसे ये सूर्य का प्रकाश ये यहाँ पर, और ऐसा भी होता है कि देखिए ऐसा भी होता है कि सूर्य का चक्कर कौन लगाता है, पृथ्वी लगाता है सूर्य का चक्कर, ठीक है। तो ऐसा घूमते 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 एक बार सूर्य और चंद्रमा के बीच एक सीधी रेखा में आ जाता है अर्थ, तो इसे कहते हैं, ये तो इस सूर्य का प्रकाश ये पृथ्वी पर पड़ता है और पृथ्वी की परछाई ये आपका मून पर पड़ता है, सॉरी छाया पड़ता है मून पर। तो इसीलिए ए, क्या होता है, मून का हिस्सा दिखाई नहीं देता, मून का हिस्सा दिखाई नहीं देता, कुछ हिस्सा नहीं दिखाई देता, तो हम इसे कहते हैं चंद्र ग्रहण। क्या कहते हैं? चंद्र ग्रहण कहते हैं, चंद्र ग्रहण। इसलिए बता रहा हूँ कि इसका मेन पार्ट यही सब है, इन्हीं से आपका ज्वार भाटा लगता है, चंद्र ग्रहण यानी सो लूनर इक्लिप्स। और यह दिन यह कब होता है? यह होता है आपका पूर्णिमा के दिन। देख लीजिए पूर्णिमा के दिन। चलिए अमावस्या पूर्णिमा के दिन, अमावस्या ये आपका सूर्य ग्रहण और पूर्णिमा के दिन ये लूनर इक्लिप्स। तो ये मैंने आपको बताया, इसी के ये इसी के कारण बताया कि ज्वार भाटा इसी के दिन होता है, ये मैं आपको बता दिया। चलिए और और क्या है इसमें, अमावस्या और पूर्णिमा के दिन चंद्रमा, सूर्य एवं पृथ्वी एक सीधी रेखा में आ जाती है। आमा सूर्य कब? अमावस्या और पूर्णिमा, तो अमावस्या के दिन भी सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक ही सीधे में आ गए, एक ही रेखा में आ गए। और पूर्णिमा के दिन सूर्य और पृथ्वी और चंद्रमा तीनों एक ही रेखा में आ गए। ठीक है, चलिए इसीलिए यहाँ पर लिखा हूं। और क्या है, अतः इस दिन उच्च ज्वार उत्पन्न होता है। इस दिन इसी दिन आपका अमावस्या और पूर्णिमा के दिन ही उच्च ज्वार उत्पन्न होता है, ज्वार Tides उत्पन्न होता है। और क्या है, दोनों पक्षों की संपत्ति या अष्टमी को सूर्य सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के क्या है, सूर्य चंद्रमा पृथ्वी के केंद्र पर समकोण बनाते हैं। सूर्य और चंद्रमा, सूर्य और ये आपका सूर्य चंद्रमा, सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी के केंद्र पर समकोण बनाता है। इस स्थिति में सूर्य और चंद्रमा एक आकर्षण बल में आते हैं। ए, एक आकर्षण बल एक दूसरे को संतुलित कर, करने के प्रयास में प्रवाहीन हो जाते हैं। अतः इस दिन निम्न ज्वार उत्पन्न होता है। इसी दिन आपका सूर्य ग्रहण और अमावस्या और ये आपका पूर्णिमा के दिन उच्च ज्वार उत्पन्न होता है। तो ये भी मैंने आपको एक बात और जो है, पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान पर, पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन छब्बीस घंटे, छब्बीस घंटे और यह छब्बीस घंटे और छब्बीस मिनट क्या होता है, छब्बीस घंटे और छब्बीस मिनट के बाद क्या लगता है, छब्बीस घंटे और छब्बीस मिनट के बाद आपका ज्वार उत्पन्न होता है, ज्वार होता है यानी Tides होता है, ज्वार, ये आपका ज्वार उत्पन्न होता है। और क्या होता है, ये ज्वार के बाद, ज्वार के बाद आपका छह घंटे ज्वार के बाद छह घंटे तेरह मिनट के बाद क्या लगता है, तेरह मिनट के बाद हमारा ये हो जाता है भाटा, आता है भाटा। यानी देखिए बताता हूँ आपको, यानी पृथ्वी है, पृथ्वी एक हो गया यहाँ पर, और उसके प्रत्येक स्थान पर और प्रतिदिन क्या होता है, प्रतिदिन दो बार आते हैं इसमें ज्वार भाटा, ज्वार आते हैं दो बार, दो बार सिर्फ ज्वार आते हैं। पृथ्वी के प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन दो बार ज्वार आते हैं, इसे कहते हैं ज्वार, ठीक है। और नीचे बैठने को भाटा कहते हैं। दो बार ज्वार आते हैं और इसमें पृथ्वी के प्रत्येक स्थान प्रतिदिन क्या छब्बीस घंटे छब्बीस मिनट के बाद ज्वार उत्पन्न होता है, ये आपका ज्वार। और ज्वार के छह घंटे तेरह मिनट के बाद आपका ये, इसे क्या कहते हैं, भाटा उत्पन्न उत्पन्न होता है, यानी ई बी बी लिख दिया। छब्बीस घंटे छब्बीस मिनट के बाद ज्वार और उसके छह घंटे तेरह मिनट के बाद भाटा आता है, ई बी बी, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। चलिए बहुत अच्छी बात है, आप ये भी समझ गए होंगे ज्वार। और ये बात बता रहे ज्वार प्रतिदिन दो बार आते हैं, ठीक है। चलिए और एक और बात, जो दक्षिणी इंग्लैंड, ये आपका जो दक्षिणी इंग्लैंड हो गया, वहां पर क्या होता है, चार बार ज्वार आते हैं, चार बार। दक्षिणी इंग्लैंड है, कौन सा दक्षिणी इंग्लैंड, दक्षिणी इंग्लैंड तट पर साउथ इम्पटन, क्या है साउथ, देखिए मैं यहाँ पर ना साउथ, साउथैम्पटन, ठीक है, साउथैम्पटन यही स्थान है वो, यानी दक्षिणी इंग्लैंड क्या है, दक्षिणी इंग्लैंड साउथ, दक्षिणी इंग्लैंड के तट पर साउथ साउथैम्पटन उसका स्थान है, साउथैम्पटन में चार बार ज्वार लगते हैं। आपका ये चार बार ज्वार आता है, चार बार, चार बार ज्वार यानी टाइड्स आता है। दक्षिणी इंग्लैंड तट पर साउथैम्पटन एक स्थान पर दो सॉरी चार बार ज्वार आते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है बात, आप याद, तो ये आपको याद हो गया, ठीक है। चलिए तो मैंने आपको बता दिया। यानी इसमें जो मुख्य बात है यही है कि ज्वार होता है अमावस्या के दिन, चंद और पूर्णिमा के दिन होता है, ठीक है। तो ये मैं यहाँ पर लिखा था। और बहुत ही महत्वपूर्ण बात, ज्वार होता कैसा है, सागरीय जल के ऊपर उठने को ज्वार यानी टाइड्स कहते हैं। ये सागरीय जल आप मान लीजिए, सागरीय जल, ठीक है, सागरीय जल हो गया, और इसका ऊपर उठना है यही होता है टाइड्स यानी ज्वार, और ये सागरीय जल का नीचे गिरना इसे भाटा कहते हैं, यानी ई बी बी। तो मैंने आज आपको ज्वार भाटा टाइड्स बताए, तो आपका आज क्लियर कर दिया, आपको टीचर से मार नहीं लगेगी। चलिए, तो ये आपको समझ में आ गया, तो आप बता सकते हैं ज्वार क्या होता है, भाटा क्या होता है, ठीक है। चलिए, ये भी मैंने बता दिया। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी इसको लाइक करिए, शेयर करिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, लाइक चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दिए, ठीक है। तो तब तक के लिए बाय बाय। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ठीक है। चलिए ले लीजिए।